नमस्कार दोस्तों BCD Tech के इस भाग में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आप यहाँ पर मेरे सामने कुछ Mobile Phone देख सकते हो और इस Video एपिसोड में मैं इन Mobile Phone का यहाँ पर कोई कंपैरिजन नहीं करने वाला हूँ। यहाँ पर एक कॉमन सी प्रॉब्लम मैंने इन सारे Phone के ऊपर देखी है, वो है यहाँ पर Video रिकॉर्डिंग के दौरान। तो जब भी आप इस Phone पर Video रिकॉर्डिंग करते हो और अगर आपने यहाँ पर अपना एक्सटर्नल माइक्रोफोन या एक्सटर्नल हेडफोन या एक्सटर्नल ईयरफोन जिसमें अगर आपका माइक्रोफोन है तो उसको लगाया तो फिलहाल आपका जो ऑडियो रिकॉर्ड होती है दोस्तों, वो आपके इस माइक्रोफोन से रिकॉर्ड नहीं होती। आइए मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं इसको Video मोड में डाल दिया है तो आप देख लीजिए अब ये Video रिकॉर्ड कर रहा है। तो यहाँ पर आप चेक कर लीजिए, मैंने इसको दबा रहा हूँ तो आप देख रहे कि कोई भी आवाज़ यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं हो रही। अगर मैं यहाँ पर टच करूँ तो फिलहाल आपके ये ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल सिमिलर इसी टाइप की प्रॉब्लम आपकी इन Phone के साथ भी आती है, मतलब आपके होनर सिक्स एक्स के साथ भी आती है, कूल पैड के कूल वन के साथ भी आती है और इवन दोस्तों आपके Xiaomi Mi 5 के साथ भी आती है। बट दोस्तों अगर आप यहाँ पर कॉल करते हो और इस माइक्रोफोन से बोलने की कोशिश करते हो तब तो आपका काम चल जाता है, मतलब ये माइक्रोफोन यहाँ पर वर्क करता है। और इवन अगर आप इसके इंटरनल ऑडियो रिकॉर्डर से रिकॉर्डिंग करते हो तो तब भी दोस्तों इस केस में आपका ये जो एक्सटर्नल माइक्रोफोन है यही आपका यहाँ पर रिकॉर्ड करता है। तो यहाँ पर दोस्तों ये हो क्या रहा है कि यहाँ पर अगर आप ऑडियो रिकॉर्ड करने की कोशिश करते हो और आपकी Video भी साथ रिकॉर्ड हो रही है तो ऐसे केस में आपका इंटरनल माइक्रोफोन यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है, ना कि दोस्तों आपका यहाँ पर एक्सटर्नल। तो दोस्तों यहाँ पर दिक्कत क्या है, तो दिक्कत दोस्तों यहाँ पर यह है कि यहाँ पर जो एप्लीकेशन दे रखी है जो कि यहाँ पर आपका Video रिकॉर्ड कर रहा है उसके अंदर एक्सटर्नल माइक्रोफोन की सपोर्ट नहीं है। मतलब कि अगर आप यहाँ पर Video रिकॉर्ड कर रहे हो तो ऐसे केस में जो ऑडियो रिकॉर्ड होगी वो आपके या तो इस माइक्रोफोन से होगी या फिर आपके ऊपर यहाँ पर सेकेंडरी माइक्रोफोन लगा या फिर इस माइक्रोफोन से होगी, डिपेंडिंग अपॉन सिनेरियो कि आप किस कैमरे को यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हो। तो फिलहाल इस केस में ऐसा ही होता है, अगर आप यहाँ पर एक्सटर्नल माइक्रोफोन लगा के रिकॉर्ड करने की कोशिश करोगे ऑडियो को तो Video रिकॉर्डिंग के टाइम पर तो वो रिकॉर्ड नहीं होगी। और ये प्रॉब्लम है आपकी एप्लीकेशन पार्ट की। तो यहाँ पर आपको अगर एप्लीकेशन पार्ट को बदल देते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर बदल दिया है, आप देख लीजिए मैंने यहाँ पर एक ओपन कैमरा जो कि मैंने यहाँ पर प्ले स्टोर से डाउनलोड किया है, तो उसमें आपको यहाँ पर रिकॉर्डिंग की ऑप्शन मिल जाएगी। तो आप देख लीजिए यहाँ पर Video सेटिंग में चले जाइए और यहाँ पर ऑडियो सोर्स में आप सेलेक्ट कर सकते हो एक्सटर्नल माइक्रोफोन। और ऐसे केस में अगर आप यहाँ पर रिकॉर्ड करोगे with the help of this microphone तो आपका जो ऑडियो रिकॉर्ड होगा आप आपके एक्सटर्नल माइक्रोफोन से रिकॉर्ड होगा। आपको मैं दिखा देता हूँ। तो इस समय जो रिकॉर्डिंग हो रही है आप देख लीजिए, अभी कोई आवाज़ नहीं सुनने को मिलेगी, कम आ रही होगी, बट इस केस में आप ज़्यादा आवाज़ सुन रहे होगे। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि यहाँ पर आपको थर्ड पार्टी Video रिकॉर्डर की जरूरत पड़ती है और इस टाइप से बहुत सारे और भी रिकॉर्डर्स आपको प्ले स्टोर के ऊपर देखने को मिल जाएंगे। बट यहाँ पर मैं प्रेफरेंस इस रिकॉर्डर को देता हूँ क्योंकि दोस्तों ये काफ़ी अच्छे से रिकॉर्ड करता है और यहाँ पर आप जो कैमरा है उसको स्विच भी कर सकते हो। तो फिलहाल ऐसे केस में आप आगे वाले कैमरे से भी यहाँ पर रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो ये इसकी यहाँ पर काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी है और इसी वजह से मैं यहाँ पर इसको प्रेफर करता हूँ। तो दोस्तों अगर आप ऐसा कुछ प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, जैसे कि आप अगर आपने Video रिकॉर्ड कर रहे हो और आपको लगता है कि ऑडियो क्वालिटी काफ़ी पुअर आ रही है और इवन आपने यहाँ पर एक्सटर्नल माइक्रोफोन भी लगा रखा है, तो फिलहाल आपको यहाँ पर चिंता करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपका जो इंटरनल यहाँ पर रिकॉर्डर है वो फिलहाल आपकी यहाँ पर एक्सटर्नल ऑडियो को सपोर्ट नहीं करता है। तो इसके लिए आपको इस टाइप की एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ती है। अब दोस्तों जाने से पहले मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, यहाँ पर अगर आप यूट्यूब पर लाइव स्ट्रीमिंग करते हो, देख लीजिए मैं लाइव स्ट्रीमिंग कर रहा हूँ, तो लाइव स्ट्रीमिंग करते हो, टाइटल में आर्बिट्रेरी कुछ भी डाल देता हूँ, पब्लिक नहीं करते क्योंकि लोग यहाँ पर जवाब देना शुरू कर देंगे। थंबनेल यहाँ पर हम लोग क्रिएट कर देते हैं, अपना करने देते हैं इसको। तो ये थंबनेल क्रिएट कर दिया। तो फिलहाल अगर आप मैंने यहाँ पर एक्सटर्नल माइक्रोफोन लगा रखा है तो आप क्या सोचते हो यहाँ पर कि ये आपका यहाँ पर इंटरनल माइक्रोफोन से रिकॉर्ड करेगा या फिर ये आपका दोस्तों एक्सटर्नल माइक्रोफोन से रिकॉर्ड करेगा। और दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पर देख लीजिए मैं इंटरनल माइक्रोफोन पर स्ट्राइक कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं इस माइक्रोफोन से स्ट्राइक कर रहा हूँ। और मैं आपको अब बताने वाला नहीं हूँ, आप मुझे खुद बताएंगे इस चीज़ को करके। तो फिलहाल आप खुद एक्सपेरिमेंट कीजिए और मुझे रिजल्ट बताइए कि इस केस में जो यूट्यूब ऐप है वो आपके इंटरनली रिकॉर्ड कर रही है कि दोस्तों आपके एक्सटर्नल माइक्रोफोन से रिकॉर्ड कर रही है। तो दोस्तों मुझे ज़रूर बताना। तो फिलहाल दोस्तों ये रहा आज का Video. और आपको अगर अपने एक्सटर्नल माइक्रोफोन को यूज़ करना है Video रिकॉर्डिंग के टाइम पर, तो आपको थर्ड पार्टी ऐप की यहाँ पर ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि आपका जो इंटरनल रिकॉर्डर है, चाहे वो आपके पास होनर सिक्स एक्स हो, चाहे आपके पास Xiaomi का एम आई फाइव हो, Xiaomi का Redmi Note 3 हो, Xiaomi का Redmi Note 4 हो, या इवन आपका कूल पैड कूल वन हो, वन प्लस थ्री टी हो, तो फिलहाल ये जो इंटरनल इसकी Video रिकॉर्डिंग ऐप है ये आपके एक्सटर्नल माइक्रोफोन को सपोर्ट नहीं करती। Samsung का अगर आपके पास Mobile Phone है तो ऐसे केस में आप एक्सटर्नल माइक्रोफोन को यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो, but in case of this mobile phone आप नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों ये रहा आज का Video. आशा करता हूँ कि आप सभी को ये Video पसंद आया होगा। अगर दोस्तों पसंद आए तो इस Video को लाइक करना, शेयर करना और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना। सब्सक्रिप्शन लिंक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और मेरी आगे वाली इसी टाइप की अगर Video को मिस नहीं करना चाहते हैं तो दोस्तों एक नोटिफिकेशन बेल आ रखी होगी, उसको भी टैप करके जाना। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।